कॉंग्रेस पार्टी के वरिष्ट नेता जो स्टेज पर बैठे हैं हमारे प्यारे कार्यकरता शेर और शेरनिया भाईयों और बहनों प्रेस के हमारे मित्रों आप सबका यहां बहुत-बहुत स्वागत आपने इतना प्यार दिखाया 25 किलोमेटर आप हमारे साथ चले सर्दी में चले इसके लिए आप सबका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं और हर्याना की जन्ता जिसने हमें जबरदस रिस्पॉंस दिया है जिसने इस यात्रा को अपनी यात्रा बनाया है खास तोर से जो हमारे युवा हैं माताएं और बहने हैं आप सबको मैं दिल से अपना प्यार और धन्यवाद करना चाहता हूं यात्रा शुरू हुई थी तो हमारे जो प्रेस के मित्र हैं उन्होंने कहा कि केरला में अच्छा रिस्पॉंस है उत्तर भारत में यात्रा को रिस्पॉंस नहीं मिलेगा महराश्टरा में करनाटक में नहीं मिलेगा करनाटक में बीजेपी की सरकार है करनाटक पहुँचे तो केरला से बहतर रिस्पॉंस करनाटक में मिला फिर मीडिया ने कहा कि भई करनाटक में मिल गया रिस्पॉंस महराश्रा में नहीं मिलेगा मेरा महराश्रा पहुचे करनाटक से बहतर रिस्पॉंस उसके बाद कहते हैं मध्यप्रदेश में बीजेपी की सरकार है नौर्थ इंडिया है वहाँ पे तो सवाल नहीं उठता वहाँ पे लाखों लोग आ गए बाहर सडकों पे गाओं के गाओं शेहर के शेहर बाहर आ गए कि बाकि सब प्रेदेशों को दिखा दिया कि हर्याना क्या है और हर्याना क्या कर सकता है और जो हमने नफरत मिटाने की बात की डर मिटाने की बात की वो सचमुच हमें इन सडकों पे आपने दिखाया है इस यात्रा में किसी ने गलत तरीके से किसी से बात नहीं की कोई गिरा चाहि हिंदू हो मुसल्मान हो सिख हो इसाई हो मैंने अपनी आखों से देखा जैसे ही गिरा यात्रा ने उस व्यक्ति को अपने गोद में लिया किसी ने नहीं पूचा भई तुम हिंदू हो, मुसल्मान हो, सिक्क हो, इसाई हो, कौन सी जाहत के हो न, जैसे ही कोई गिरा, वैसे ही पुरी यात्रा ने, हिंदुस्तान ने, उसको अपना माना, उसको उठाया, पानी पिलाया, अगर पट्टी की जरूरत थी, पट्टी की, औ फिर का चलो चलो हमारे साथ चलो, यह आपने दिखाया हमें, और यह नई चीज नहीं है, यह आपका जो प्रदेश है, यह सदियों से, देश को यही दिखा रहा है, महभारत की जमीन है, कौर अफ पांडवों की जमीन है, जो उस समय लड़ाई थी, बात लोगों को अभी समझ नहीं आ रही है, मकर जो उस समय लड़ाई थी, वो ही आज लड़ाई है, लड़ाई किसके बीच में है, नहीं, देखिए, पांडव कौन थे, अर्जुन, भीम, ये लोग कौन थे, ये लोग तपस्या करते थे, क्या पांडवों ने, इस धर्ती पे नफरत फिलाई थी क्या, आपने महभारत पड़ी है, क्या उसमें लिखा है, कि पांडवों ने, किसी गरीब व्यक्ति के खिलाफ अपराज किया कहीं लिखा है, पांडवों ने, डी मोनेटाइज़ेशन किया क्या, नोट बंदी की थी क्या, गलत जी असटी लागू की थी क्या, कभी करते, कभी नहीं करते, क्योंकि वो तपस्वी थे, और वो जानते थे, कि नोट बंदी, गलत जी असटी, किसान बिल इस धर्ती के जो तपस्वी है उनसे चोरी करने का तरीका है एक तरफ तपस्वी थे पाँच थे दूसरी तरफ संगठन था एक तरफ पाँच तपस्वी और भीड उनके साथ पांडवों के साथ हर धर्म के लोग थे जैसे ही यहाँ पर यात्रा चल रही है इसमें कोई यह नहीं पूछता भईया कौन हो कहां से आये हो महबबत की दुकान है यह पांडवों ने भी आप याद रखिए आप याद रखिए पांडवों ने भी पांडवों ने भी अन्याय के खिलाफ काम किया था पांडवों ने भी पांडवो ने भी नफरत के बाजार में महबत की दुकान खोली थी देखिए पुलिस वाले सिर हिला रहे हैं देखिए मुश्कुरा के सिर हिला रहे हैं पुलिस वाले समझते हैं ये भाईया कैमरा इस साइड मत दिखा देना फस जाएंगे गलती से भी मत दिखा देना कौरव कौन थे भाईया कौरव के हाथ में कौरवों के हाथ में 21 सदी के कौरव बता देता हूँ 21 सदी के कौरव हाफ पैंट खाकी हाफ पैंट पहनते हैं हाथ में लाठी लिए होते हैं और शाका लगाते हैं उनके साइड में उनके तरफ हिंदुस्तान के दो तीन सबसे अमीर अरब पती कौरों के साथ खड़े हैं भाई और मेनों नोट बंदी किस ने करवाई गलत जी एस्टी किस ने लागू की किस के लिए की गई और किस के खिलाफ की गई ये आप समझे नोट बंदी गलत जी एस्टी नरेंद्र मोदी ने जरूर साइन किया मगर नरेंद्र मोदी जी की शक्ती ने गलत GST, नोट बंदी नहीं लागू करवाई, हिंदुस्तान के दो-तीन अरब पतियों की शक्ति ने, इन्हों ने प्रधान मंत्री का हाथ चलाया, मानो ना मानो, आपको देखने को मिलेगा, उस समय के अरब पति पांडवों के साथ खड़े थे क्या, अगर खड़े होते तो पांडव जंगल में क्यूं बैठे थे, पांडवों को घर से क्यूं निकाला, क्यूंकि उनके साथ अरब पति नहीं खड़े थे, मगर उनके साथ इस धर्ती की जंता, इस धर्ती के किसान, इस धर्ती के मजदूर, इस धर्ती के गरीब, इस धर्ती के छोटे दुकानदार, इस धर्ती के स्मॉल और मीडियों बिसने सब खड़े थे, ये देश भाईयों और मेनों ये देश तपस्वियों का देश है मुझे कहा जाता है मुझे किसी ने कहा आप तीन हजार किलोमीटर चले मैंने उससे का तो क्या हुआ मैंने क्या बड़ी बात कर दी अगर आप जाओ और इस देश के किसी भी किसान से पूछओ भाई पिछले चार महीनों में आप कितने किलोमीटर चले हो वो आपको बता देगा तीन हजार चार हजार, पांच हजार किलोमीटर चला हूँ हाँ, कन्या कुमारी से दिल्ली नहीं चला हूँ मगर अपने खेत में चला हूं मंडी गया हूं मंडी जाकर वापस आया हूं फिर मंडी गया हूं फिर वापस आया हूं खाद खरीदने गया हूं बीज खरीदने गया हूं मैंने क्या बड़ा काम किया कुछ नहीं किसी भी मजदूर से आप पूछ लो आपको बताएगा 24 घंट 24 घंटा मैं सर पर बोज रखके आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे चलता जाता हूँ वो ये जो घड़ी है ना फिट्विट वाली ये जो मैं पहना हूँ जो किलोमेटर दिखा देती है वो नहीं पहनता है इसलिए उसको शायद पता नहीं लगता कितने किलोमेटर चला है हमारे साथ यातरी चले मुझे कहते हैं भहिया तीन हजार किलोमेटर चले मैंने उससे का भहिया तुम्हे खाना मिला हाज सुबह भुजन खाये तुमने कितने बार भुजन खाये तीन बार खाये ना तो वो जो चल रहे हैं आदी रोटी खा रहे हैं और तुम क्या बड़ी बात कर रहे हैं वो आदी रोटी बें 30,000 किलोमेटर चलते हैं तुम भरपूर खाना खा के 30,000 किलोमेटर चलके छाती फैला रहे हो क्या मतलब इसका फिर यह मेरी टीशर्ट के पीछे पढ़ गए इनको अभी तक समझ नहीं आ रही बात नहीं उनको समझ नहीं आ रही बात देखो ये कह रहे है टी-शिर्ट क्यों पहना है ये सफेड टी-शिर्ट क्यों पहना है इसको सर्दी नहीं लगती सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ मैं आपको पताता हूँ क्यूं पहना हूँ यात्रा शुरू ही किरला में बयंकर गर्मी ऐसा लग रहा था वही या टीशर्ट उतार दो मतलब उसमें पसीने आ रहे थे हुमिडिटी बहुत थी किरला में काफी मतलब गर्मी लगी फिर मैं मद्यद प्रदेश में गया थोड़ी ठंड होने लगी थोड़ी से मतलब जादा ने सुबह सुबह क्या हुआ छे बजे हम निकलते हैं सुबह सुबह तीन गरीब बच्चे मेरे पास आ गए फटी वी शर्ट थी और जब मैंने उनको ऐसे पकड़ा हात लगाया फोटो के लिए फोटो लेना चाहते थे एक इस साइट और नड़कियां थी ये साइड एक साइड जैसे मैंने उनको पकड़ा हो काप्री थी थंड से काप्री थी और फिर मैंने देखा पतली से शर्ट थी उस दिन मैंने निन्ने ले लिए कि जब तक मैं नहीं कापूंगा मैं टी-शर्ट पहनूंगा जब कापना शुरू हो जाएगा जब मुझे अच्छी मतलब ठंड लगने लगेगी जब जबर्दस कटिनाई होगी तो फिर मैं स्वेटर पहनने का सोचूंगा में उन्नको मैसेज देना चाहता हूँ कि आगर आपको ठंड लग रही है तो पर राहूल गांदी को भी ठंड लगेगी जिस दिन आपने स्वेटर पहन लिया उप उत्रा गांदी पहन लेगा इस नहीं नहीं यह बात मत बोलो यह फिर से आप गल्द बात बोलना शुरू कर देओ महात्मा गांदी नहीं हूं मैं आप नहीं सुनो यह मेरे जैसे इस देश में करोणों लोग है ठीक है करोणों लोग है यहां पर क्या हो रहा है यहाँ पे काम कोई कर रहा है तो पस्या कोई कर रहा है जिसमें ने पांडवों की बात की यहाँ पे युद हुआ था हजारों लोग मरे थे वो क्यों हुआ था क्योंकि उस समय हिंदुस्तान में जो काम कर रहा था जो तपस्या कर रहा था उस समय किसान थे मजदूर थे आज किसान हैं मजदूर हैं छोटे वियापारी हैं स्मॉल और मीडियम बिजनिस चलाते हैं आज हमारे पास माइक्रोस्कोप बनाने वाले लोग आए आप बनाते हैं मैनुफैक्चरिंग है देखो इनकी 100-200 लोगों को यह रोजगार देते हैं यह तपस्या गरते हैं 24 घंटा कोई माइक्रोस्कोप बनाता है कोई यहां पर पोल्टरी फार्म चलाता है कोई कोई खेती करता है गन्ना उगाता यह तपस्वी है देश के और खाता कोई और है और खाता कोई और है और जो खाता है भाईया वो तो दिखते भी नहीं है उधारन देता हूं प्रधान मंत्री भीमा योजना आपके जेव में से पैसा निकलता है आप देते हो और हिंदुस्तान की सरकार आपका पैसा उसमें जोड़ती है आप सुबह चार बजे उठते हो चार बजे उठने के बाद आप काम शुरू करते हो आपके साथ खेत में आपके इतने चोटे-चोटे बच्चे होते हैं पुरा परिवार काम करता है फिर तुफान आता है आंदी आती है, बारिश होती है, ओले गिरते हैं और फिर आप जाते हो बीमा लेने के तो भाईया चलो नुक्सान हो गया बीमा का पैसा तो भरा था पता लगता है इंटरनेट पे आपको कंपणी नहीं मिलेगी नाम नहीं मिलगा फोन करो कोई जवाब नहीं देगा आपकी तपस्या कोई और खा गया GST के बारे में बताता हूँ मज़ेदार बात मैंने सुनी अगर आप चाहे वो मैदा हो गुड हो अगर आप 25 किलो से मैदा गुड अपनी दुकान में बेचते हो चोटे वियापारी को बात कर रहा हूँ अगर 25 किलो से कम बेचते हो तो आप पर GST लग जाती है और अगर आप 25 किलो से ज़्यादा बेचते हो आप इक GST नहीं मतलब चोटे वियापारी पर GST अधानी पर GST नहीं क्यों आपने क्या गलती की अगर आप पर लग रहे तो उन पर लगनी चाहिए अगर उन पर ना लगे तो आप पर ना लगे किसाना है हमारे पास MSP की बात की हिमाचल प्रदेश में मैंने आज अकबार में पढ़ा सेव का पूरा का पूरा वियापार एक उद्योगपती के हाथ में जम्मू कश्मीर जाएंगे पूरा का पूरा सेव का वियापार उसी उद्योगपती के हाथ में नहीं नहीं हुए भईया क्योंकि शहीद जो होता है उसको शहीद का दर्जा मिलता है पार्लिमंट हाउस में मैंने बात उठाई कॉंग्रेस पार्टी ने बात उठाई कि भईया यह 700 लोग शहीद हुए है इनका नाम तो ले लेजिए पार्लिमंट हाउस में दर्ज शहीद का दर्जा तो दे दीजिए प्रदाना मंत्री कहते हैं कोई शहीद नहीं हुआ हमने मौन करा दिया वहाँ पर मैं खड़ा हो गया मैंने का भईया हम तो मौन करेंगे स्पीकर गुस्सा हो गया मुझसे कहते देखिए पार्लिमंट हाउस में जो साथ सो किसान शहीद हुए हैं उनके लिए दो मिनट मौन नहीं रखा जा सकता है हम जानतेंगी शहीद हुए उनके परिवार जानतेंगी शहीद हुए हिद्धुस्तान की सरकार नहीं जानते हुए उनके लिए नहीं शहीद हुए मगर वैसे मैं उनकी बराई इतना नहीं करना चाता वो करने जो करने हैं करने दो उनको मैं क्या जाता हूँ कि जो तपस्वी है चाहिए वो किसान हो मजदूर हो छोटा वियापारी हो जो वो तपस्या कर रहे है गीता में लिखा है क्या लिखा है गीता में तपस्या के बारे में बताईए भईया आप से ले रहाने तपस्या करो और फल मत देखो मगर गीता में ये नहीं लिखा है कि तपस्या करो और फल नहीं मिलेगा तो गीता में लिखा है तपस्या करो और ये देश तपस्या कर रहा है और इस देश की सरकार को उस तपस्वी की मदद करनी चाहिए उस तपस्वी की रक्षा करनी चाहिए ऐसा इंदुस्तान में देखना चाहता है यात्रा का यही लक्ष है यात्रा यात्रा का लक्ष यह है यात्रा देश को यह बता रही है कि आपकी तपस्या जाया नहीं जानी चाहिए मैं जानता हूँ कि जिस दिन हिंदुस्तान के किसान मजदूर छोटे विया पारी इनको इनकी तपस्या का फल मिल जाएगा उस दिन इस देश के सामने कोई देश नहीं खड़ा हो सकता है यह आप यह आप अपने मोबाल फॉन के पीछे देखो इसमें devilpei made in china पुलीस वालों के जूतों के नीचे लिखा होगा made in china shirt के पीछे made in china microphone के नीचे made in china तंग आगया हूँ मैं made in china से जहाँ देखो made in china made in china मैं चाहता हूँ कि वहाँ पे बेजिंग में चायना का युवा फोन देखे उसमें लिखाओ मेड इन कुरुक्षेत्र ऐसा इंदुस्तान चाहता हूँ और जो कुरुक्षेत्र में जिसने माइक्रोपोे बनाया सुरी अमबाला जिसने अमबाला में माइक्रो Missouri बनाया उसके जेव में चाइना के युवा के पैसे आए ये चाहता हूँ मैं तो मगर सबसे पहला कदम सबसे पहला कदम डर और नफरत को मिटाने का है देखिया हरियाना में युद हुआ था पांडवों ने डर और नफरत को मिटाने का काम किया था जैसे मैंने कहा नफरत के बाजार में महबबत की दुकान खोली थी और ये मैं नहीं कह रहा हूँ ये मत सोचे कि मेरा नारा है मेरा नारा नहीं उनका नारा है ये ये पांडवों का नारा है ये पांडवों का नारा है ये भगवान राम का नारा है ये इस देश का नारा है और हजारों सालों से ये नारा चल रहा है ये कुछ नया काम नहीं किया मैंने आकरी बात कहना चाहता हूं और ये आपको मालूम होनी चाहिए देखिए जब भी मैं चल रहा हूँ जहां भी मैं जाता हूँ राजिस्तान में जै सिया राम जै सिया राम अच्छा ये RSS वाले हर हर महादेव तो कभी नहीं कहते अब देखो नोट करो कभी नहीं कहते ये क्यों नहीं कहते नहीं मैंने सोचा इसके बारे में क्यों नहीं कहते हर हर महादेव क्यों नहीं कहते नहीं क्योंकि शिव जी तपस्वी थे और ये हिंदुस्तान की तपस्या पर आक्रमन कर रहे है इसलिए हर हर महादेव नहीं कह सकते मगर बात मैं जैसिया राम की कर रहा हूँ यहां पे राम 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 सुना मैंने राम राम जैसिया राम अब जैसिया राम यह कभी नहीं कहते इन्होंने सीता जी को नारे से निकाल दिया उठाके बाहर फेक दिया का हम नहीं कहेंगे ये हमारी हिस्ट्री हमारे संसकार हमारे इतिहास के खिलाफ काम किया इनुने और जब भी कॉंग्रेस पार्टी का कोई भी कार्य करता RSS के कार्य करता के सामने आए उससे कहो तुम जैसी आराम कहोगे और उससे जैसी आराम कहलवाओ क्योंकि जितने जरूरी राम थे उतनी ही जरूरी सीता थी तो आप सब यहां आए इतने प्यार से आपने मेरी बात सुनी दिल से आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ और आज एक कमी रह गई आज एक कमी रह गई हमने आज वो जो बीजेपी के लोग करते है देखिए उनके संगठन में महिलाई तो होती नहीं है अलावी नहीं है अभी तक नहीं समझाया मुझे उनके संगठन में महिलाई क्यों नहीं है वो अलग बात है मगर आज हमने पूरा दिन महिलाओं का कर दिया तो जो हमारे पुर्ष हैं उनको आज थोड़ी मुश्किल हुई आप अंदर नहीं आ पाए आप मिल नहीं पाए तो है मैं आपसे माफी माँगना चाहता हूँ और कल दोनों स्री और पुर्ष का दिन है तो आप सब आप सब लोग आप आएंगे और आपसे मिल सकेंगे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैद